हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज हम लोग class 3 की हिंदी वीणा पढ़ेंगे, पाठ 13, पेड़ो की अम्मा थिमक्का। तो देखिए, ये पेड़ों की अम्मा, अम्मा मीन्स दादी, तो कौन होती है दादी? तो चलिए भाई, ये पेड़, तुम्हारी दादी का नाम क्या है? तो ये देखिए पेड़ों की अम्मा है, पेड़ों की दादी थिमक्का। काफ़ी अच्छी कहानी लग रही है, तो हम लोग चलो फटाफट इस कहानी को पढ़ते हैं, उसके बाद इसके शब्दार्थ देखेंगे, फिर जो भी अपनी टेक्सचुअल की क्वेश्चन आंसर्स, आंसर्स हैं उन्हें सॉल्व करेंगे। चलिए फटाफट हम ये कहानी पढ़ते हैं। ये श्रीमती थिमक्का, थिमक्का को अम्मा और वृक्ष माता के नाम से भी जाना जाता है। वृक्ष माता पेड़ों की माता, वृक्ष मीन्स क्या होता है? पेड़, तो पेड़ों की माता और अम्मा। अब ये कैसे पेड़ों की माता क्यों बोला जाता है, चलिए आगे पढ़ते हैं तब समझेंगे। इनका जन्म कर्नाटक के तुमकुरु जिले में हुआ था। देखिए कर्नाटक, जैसे अलग-अलग स्टेट के नाम होते हैं, आप कहाँ पे हो अभी इस वक्त, किस जगह से देख रहे हो वीडियो, कमेंट बॉक्स में बताना। तो देखिए जैसे उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बंगाल, उड़ीसा, काफ़ी स्टेट अलग-अलग होते हैं, उसी में होता है ये कर्नाटक। कर्नाटक में तुमकुरु जिले में हुआ था। ये कर्नाटक में ही रहती हैं। पिछले, अब ये देखिए ये है हिंदी वाली गिनती, जो आप लोग को आती नहीं होगी इस तरह से, मुझे भी एक्चुअल में कमी लिखनी आती है पर पढ़नी आती, इसलिए आप लोगों को 1 से लेके, अ, 9 या 10 तक की जो इस तरह से 1 बनाया जाता है, 2 बनाया जाता है, ये आपको सीखनी है। तो पिछले कितने वर्षों से, अस्सी, अस्सी मीन्स 80, ये 8 बना है, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये इस तरह से, ये क्या है, 8 है। ये तो अस्सी, 80 वर्षों से थिमक्का सड़कों के किनारे पौधे लगा रही थी। अब बताइए सड़कों के किनारे पौधे लगा रही है, आपको सड़कों के किनारे पौधे कौन लगाता है, हम क्यों लगाए, लेकिन वो लगा रही है तो कोई स्पेशल काम है तभी तो बुक में आई है। आप जब कोई स्पेशल काम करेंगे तभी तो आपके ऊपर कहानी लिखी जाएगी। पैसों की कमी के कारण अम्मा ने आरंभ में एक खान में श्रमिक के रूप में काम किया। अब बताइए श्रमिक के रूप में काम क्यों किया, पैसों के कारण। श्रमिक मीन्स होता है मजदूर, जो इसके शब्दार्थ हैं वो भी मैं आपको अभी बताती हूँ। श्रमिक के रूप में काम किया। थिमका सलूम रदा थिमका के नाम से भी जानी जाती है। अब बताइए इनको एक और नाम है सलूम रदा थिमका के नाम से भी जानी जाती है। अब सलूम रदा कन्नड़ भाषा में पेड़ों की पंक्ति को कहते हैं। सलूम रदा पेड़ों की पंक्ति क्या होती है, देखिए इस तरह से, आ, मैं साइड में थोड़ा सी जगह करूँ, हाँ, जैसे कि आप लोग एक रो में खड़े होते हैं ना, एक लाइन में, इसी तरह से जब पे-, पेड़ एक लाइन में इस तरह से लगे होते हैं, इस तरह से बिल्कुल साइज बाय लाइन बाय लाइन, तो ये जो रो, इसको बोलते हैं सलूम रदा। कन्नड़ भाषा में इसके पेड़ों की जो पंक्ति होती है लाइन, उसको बोलते हैं सलूम रदा, अतः उन्हें इस नाम से भी जाना जाता है। चलिए अगला है थिमक, थिमका हुलिकल और कुदूर कुदूर के बीच स्थित। अब देखिए फिर आ गई हिंदी वाली गिनती। अभी कितने हैं? ये होते हैं फोर। मैं आपको लिख के बताती हूँ, ये बन गए हमारे फोर। और ये जो इस तरह से शब्द दिया है ये ये होता है फाइव। तो कितने? पैंतालीस बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में आप लोग पता है फोर्टी फाइव। तो फोर्टी फाइव किलोमीटर लंबे राजकुमार राजमार्ग, राजमार्ग तो जो नेशनल हाईवे होता है जिसपे चलती हैं गाड़ियाँ, उसे राजमार्ग बोलते हैं। लगभग कितने बरगद के पेड़ लगाए? अब देखिए ये इस तरह से आपको समझ में आ रहा होगा क्या है, थ्री। लेकिन ये क्या है? मैंने आपको ऊपर बताया ऐसा शब्द मिला था, वो क्या बना था, एट। मैंने अभी आपको बताया इस तरह से था, तो ये क्या था, फाइव। तो थ्री हंड्रेड एट्टी फाइव बरगद के पेड़ लगाने के लिए विख्यात हैं। बरगद के पेड़ आपने देखे होंगे, काफ़ी मोटी मोटी उनकी जो जड़ें होती हैं। इन पेड़ों के कारण राजमार्ग अत्यंत रमणीय, रमणीय भी सुंदर। भाई आप लोग कहीं पे मम्मी पापा के साथ घूमने जाते हो तो देखा होगा, सड़क पे जा रहे हैं, इधर भी पेड़ है इधर भी पेड़ है, तो आप सेल्फी लेते हैं ना, तुरंत खींचते हैं, देखो मम्मी कितना अच्छा व्यू है यहाँ पे देखो, तो वो रमणीय भी सुंदर सुसज्जित लगने लगा। इसके अतिरिक्त उन्होंने अनेक स्थानों पर पेड़ लगाए और राजमार्ग पे लगाए सो लगाए थ्री हंड्रेड एटी फाइव बरगद, लेकिन उसके अलावा भी उन्होंने पेड़ लगाए हैं जिनकी संख्या है, ये क्या बना, एट, एट और ये थ्री जीरो, तो कितने हो गए, एट थाउजेंड, आठ हजार से अधिक हैं। इनसे पर्यावरण को बहुत लाभ हुआ। इस कार्य में उन्हें उनके पति ने भी पूरा सहयोग दिया। उनके इस महत्वपूर्ण काम के लिए भारत सरकार ने उन्हें दो हजार, दो हजार, ये देखिए यहाँ पे लिखा है टू जीरो वन नाइन, दो हजार उन्नीस पढ़ेंगे या टू थाउजेंड नाइनटीन पढ़ेंगे, उसमें पद्मश्री सम्मानित किया गया। देखिए पद्मश्री सम्मानित क्या होता है, एक भारत सरकार द्वारा कुछ पुरस्कार दिए जाते हैं। जब भी कोई ऐसा कोई अच्छा काम करता है, बच्चों को भी दिए जाते हैं, आप लोगों को भी दिए जाते हैं। जैसे कि बच्चों के भी काम बहुत सारे ऐसे होते हैं जो बच्चे बहुत हिम्मत वाले होते हैं, कोई इतने अच्छा काम करते हैं, हिम्मत वाला, किसी की जान भी बचाते हैं, तो उनको भी दिए जाते हैं ये पुरस्कार। तो ये भारत सरकार द्वारा कुछ पुरस्कार चलाए जाते हैं। देखिए उनकी उम्र ये बना हमारा वन जीरो, अभी इस तरह से ये गोल गोल जो बना है ना, ये इसको सेवन बोलते हैं। तो ये उनकी इनकी उम्र एक सौ सात वर्ष है, वन हंड्रेड सेवन। पहले एक सौ सात थी जब ये वो कहानी लिखी गई होगी, अब ज़्यादा होगी। आज भी ये अच्छे कार्यों में सक्रिय हैं, सक्रिय मीन्स लगातार हैं। थिमका को भारत के कई वनीकरण कार्यक्रमों में आमंत्रित किया जाता है। जो भी वनकरी मतलब वनीकरण में जो भी वन से रिलेटेड होते हैं, जंगलों से रिलेटेड होते हैं, पेड़ पौधों से रिलेटेड होते हैं, तो वो जो भी कार्यक्रम होते हैं उनमें इनको इनवाइट किया जाता है, बुलाया जाता है। अपने जीवन में अनेक कष्ट उठाने के उपरांत भी समाज के लिए उपयोगी कार्य करने वाली थिमका का व्यक्तित्व सभी के लिए आदर्श है। अभाव में।
भी अके, केवल अपनी निष्ठा और श्रद्धा के बल पर किस प्रकार सामाजिक कार्य के लिए स्वयं को समर्पित किया जा सकता है। ये जो पेड़ लगाना था, ये क्या उन्होंने अपने लिए लगाई? नहीं, उन्होंने सबके लिए लगाई। इसे सामाजिक कार्य बोलते हैं, जो समाज के लिए कुछ करना चाहते हैं हम फ्री में। ये उम्मीद नहीं रखना चाहिए कि उधर से हमें कुछ मिलेगा, अपने आप से कुछ करें। इसका एक उत्कृष्ट उदाहरण है थिमका। तो इसका सबसे अच्छा उदाहरण क्या है? थिमका। थिमका। चलिए अब है हमारे क्वेश्चन आंसर। इससे पहले मैं शब्दार्थ दिखा दूं आप लोगों को। शब्दार्थ मेरे रह गए, मैं स्टोरी पढ़ाने लगी। चलिए पहले हम शब्दार्थ देख लेते हैं। अगर हमें शब्दार्थ आप लोगों को लिखने तो आप लिख सकते हैं श्रमिक, श्रमिक मीन्स होता है मजदूर, रमणीय सुंदर, उम्र आयु, सक्रिय लगनशील, लगनशील में आधा गा बनाइएगा, पूरा गा नहीं आता लगनशील में आधा, अभाव कमी। पहला प्रश्न उत्तर है पेड़ हमारे किस किस काम आते हैं। तो पेड़ हमारे किस किस काम आते हैं, तो इसका लिखिए पेड़ पौधे हमें ऑक्सीजन, दवाइयाँ, दवाइयाँ में चंद्रबिंदी लगाइएगा, दवाइयाँ, कागज, लकड़ी इत्यादि देने में सहायक होती, होते, होती नहीं होते हैं। क्या आपने कभी किसी पौधे, पौधे की देखभाल की है? की है तो कैसे की है? हाँ, मैंने भी एक पेड़ को उगाया। भाई किसको उगाया? मैंने आम की एक गुठली को गड्ढा खोदकर मिट्टी में दबाया और उसकी निरंतर देखभाल की और पानी दिया। आप, मैंने ये लिखा है, अगर आपने किसी की और पेड़ की की हो तो आप वो लिख सकते हैं। यदि आपको समाज के लिए उपयोगी काम करने का अवसर मिले तो आप कौन सा काम करेंगे? यदि मुझे अवसर मिले तो मैं साफ सफाई का काम करूंगी। मैंने साफ सफाई लिखा है, आप कुछ और करना चाहे, पेड़ लगाने चाहे तो पेड़ का लिख सकते हैं कि पेड़ पौधे लगाए हैं। अगले हैं हमारे प्रश्न, काम के लिए किस काम के कारण प्रसिद्ध हुई? तो भाई वो किसके लिए प्रसिद्ध हुआ? पिछले 80 वर्षों से सड़कों के किनारे पौधे लगाने के लिए प्रसिद्ध हैं। अम्मा ने 45 किलोमीटर लंबे राजमार्ग पर तीन सौ पिचासी बरगद के पेड़ लगाए थे। और किस किस नाम से जाना जाता है? को अम्मा और वृक्ष माता के नाम से जाना जाता है। एक और बताया था नाम इसमें, वो भी आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। वैसे ये दो नाम ही है, वो तो पेड़ों की पंक्ति के लिए था। अम्मा ने बरगद के पौधे लगाने क्यों शुरू किए? बरगद का पेड़ सर्वाधिक विशाल और ऑक्सीजन देने वाला था, बहुत तो बड़ा होता है और बहुत सालों तक, कई सालों तक चलता है वो, सौ से भी अधिक, जिससे मानव जीवन को सहायता मिलती है। इतने सारे पेड़ लगाने के लिए अम्मा को किन किन चुनौतियों का सामना करना पड़ा होगा? भाई बहुत सारी चुनौतियां आई होंगी। अकेले इतने सारे पेड़ लगाने में अम्मा को शारीरिक श्रम के साथ साथ मानसिक बल की भी बहुत आवश्यकता पड़ी होगी, ताकि उनकी हिम्मत न टूटे। पैसों की कमी के चलते कुछ समय श्रमिक रूप के रूप में भी कार्य भी किया है उन्होंने। भाई पैसे नहीं थे, हर काम करने, ज़्यादातर काम करने के लिए पैसे तो चाहिए, पेड़ पौधे भी लगाने के लिए चाहिए, आने जाने के लिए भी चाहिए, खाना के लिए भी चाहिए। तो इस तरह से हम लिख सकते हैं। अब है हमारे पाठ के आगे, यदि आप ना हो तो आप कैसे देंगे, ये आपके बुक में ही है, ये मैंने यहाँ लिख दिया है।
थिमक्का अम्मा का जन्म कर्नाटक के तुमकुरु जिले में हुआ था। थिमक्का को अम्मा और वृक्ष माता के नाम से जाना जाता है। थिमक्का अम्मा अस्सी वर्षों से सड़कों के किनारे पेड़ पौधे लगा रही हैं।
अम्मा ने 45 किलोमीटर लंबे राजमार्ग पर लगभग तीन सौ पिचासी बरगद के पेड़ लगाए हैं, जिससे पर्यावरण को बहुत लाभ हुआ। भारत सरकार ने उन्हें वर्ष 2019 में पद्मश्री से सम्मानित किया। भारत के कई वनीकरण कार्यक्रमों में थिकम्मा सॉरी थिमका अम्मा को आमंत्रित किया गया। थिमका अम्मा को आमंत्रित किया गया। अब दूसरा प्रश्न है हमारा, यदि आपको अम्मा के काम में उनकी सहायता करने का अवसर मिले तो आप कैसे करेंगे? तो भाई मैं तो छोटे मोटे काम ही कर सकते हैं आप लोग, पौधों को पानी देकर, उनका सहयोग करके, अपनी गुल्लक से पैसे देकर, उन्हें खाना खिलाकर, ये काम मैंने लिखे हैं। अब हम चलते हैं अपनी बुक पे, बुक के जो क्वेश्चन रह गए हैं हम वो सॉल्व करते हैं। इसमें हम कहाँ पे थे? ओके, हाँ, ये हमारे देखिए यहाँ से हमने लिखा ना, यदि आपको थिमका अम्मा का परिचय देना होगा तो हमने ये भी लिख लिया है। ओके, अब नेक्स्ट है हमारा ये, यदि आपको अम्मा के काम में उनकी सहायता, ओके ये भी लिख गया, ओके ये भी हो गया। अगला है भाषा की बात। हिमका में आधा का और पूरा का आया है, ऐसे व्यंजनों को द्वित व्यंजन कहते हैं या कहते हैं ऐसे और शब्द सोचकर दिए गए स्थान पर लिखिए। देखिए जो भी एक शब्द होता है व्यंजन और वो आधा आए उसके बाद रिपीट में पूरा आए, तो ऐसे शब्द होते हैं उनको हम द्वित व्यंजन कहते हैं। क्या बोलते हैं? द्वित व्यंजन। तो आप लोग ये चीज याद रखिएगा। देखिए जैसे मैं लिखूं चा चा, फिर वो पूरा चा आ जाए, मैं लिखूं माँ, फिर पूरा माँ आ जाए, लिखूं शाह, फिर पूरा शाह आ जाए, तो इस तरह से ये होते हैं द्वैत व्यंजन। तो रस्सी इन्होंने लिखा है, दूसरा पूछा गया है तो हम चा से ही बना देते हैं बच्चा। चम्मच, चम्मच में आधा माँ फिर पूरा माँ, चम, तो देखिए चम्मच आधा माँ है पूरा माँ है। उसके बाद इसमें एक और शब्द और आया था अम्मा, अम्मा के बाद मक्का, मक्का और मुन्ना, ओके हो गया। दिल्ली भी लिख सकते हैं, दिल्ली।
काफी सारे शब्द हैं और कुछ लिखना चाहे लिख सकते हैं। पेड़ों को वृक्ष भी कहा जाता है, पेड़ बोलते हैं और वृक्ष भी बोलते हैं। क्या आप बता सकते हैं अलग अलग भाषाओं में पेड़ को क्या क्या कहा जाता है? देखिए संस्कृत में क्या बोला जाता है? संस्कृत में बोला जाता है तरु, तो हम लिखेंगे संस्कृत में तरु। और अंग्रेजी, जो कि इंग्लिश बोलते हैं आप लोग, अंग्रेजी में क्या बोला जाता है? ट्री। अंग्रेजी में ट्री। और फ्रेंच भाषा में बोला जाता है, फ्रेंच भाषा में अरवरे। काफी अलग शब्द है अरवरे। कई बार हम एक वर्ण और अक्षर को मिलाकर एक नया संयुक्त अक्षर बनाते हैं, जैसे अब हम समझते हैं संयुक्त अक्षर किसको कहते हैं। तो देखिए, जब का और शा बन के छा बनता है तो हम एक नया शब्द बना, दो दो अक्षर हैं, व्यंजन है दो, और दोनों को मिला के क्या बना? झा। अब इससे कौन कौन से शब्द बनते हैं? क्षमा, दक्ष, पक्ष, जा और जा और इंज्ञा, इंज्ञा से बना ज्ञा, ज्ञानी। तो ज्ञान, विज्ञान, आज्ञा। ता और रा से बना त्र, तो पत्र, चित्र, मित्र। शा और रा से बना श्रमिक वाला श्रम, आश्रम, श्रमिक। ये हमारे संयुक्त अक्षर हैं। इनको आपको इस तरह से याद करना है कि का और शा बन की क्या बनता है, क्योंकि यही प्रश्न उसमें आते हैं आपके एग्जाम में। उपयुक्त उदाहरणों के आधार पर नीचे दिए गए चित्रों को देखकर शब्द पूरा करें। तो पहला चित्र किसका है? पेड़ का। पेड़ को और क्या बोलते हैं? वृक्ष बोलते हैं। तो हम इसमें लिखेंगे वृक्ष। ये है आंखें, आंखें को और क्या बोलते हैं? ना से नेत्र। ये है हमारा ट्रायंगल, लेकिन हिंदी में बोलते हैं इसको त्रिभुज। ये क्या है? कच्छ, क्लासरूम। क्लासरूम को हिंदी में बोलेंगे कक्षा। ये क्या है? श्रमिक, मजदूर। चलो अगला है हमारा कुछ नया करें। आपने थिमक्का के बारे में पढ़ा और उनके काम से प्रेरित हुए। थिमक्का को एक पत्र लिखकर उन्हें अपने मन की बात बताइए। पूज्य अम्मा सादर प्रणाम। तो देखिए यहाँ पे आपको डालनी है दिनांक, डेट। जिस दिन भी आप अपने बुक में लिखें उसी दिन की इसमें डेट डालें। और इसमें आगे क्या लिखना है? इसमें हम लिखेंगे मैंने
आपके बारे में पढ़ा, आपके बारे में पढ़ा, पढ़कर पढ़कर मुझे आपसे मिलने की इच्छा हो रही है। मुझे पढ़कर मुझे आपसे मिलने की इच्छा है। मैं भी आपकी तरह, मैं भी आपकी तरह पेड़ लगाऊंगी। धन्यवाद। यहाँ पे नीचे आप अपना नाम डालेंगे, धन्यवाद लिखने के बाद यहाँ पे नाम डालेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, चित्र देखकर उन वस्तुओं पर गोला बनाइए जो हमें पेड़ों से मिलती हैं। तो देखिए फल मिलते हैं पेड़ों से, ये जो इसमें फ्रू फ्रूट्स नहीं है शायद, दालें हैं आई थिंक सो, फल हैं शायद, लीव्स छपी हैं तो कुछ फ्रूट्स से ही है रिलेटेड। कोकोनट ऑयल मिलता है, कलर्स भी मिलते हैं, पेपर भी मिलते हैं, ये कॉलगेट नहीं मिलता, रबड़ नहीं मिलती और ये भी नहीं मिलता। कुर्सी तो एक अगर प्लास्टिक की है तो नहीं मिलती, लेकिन अगर लकड़ी की है तो ये फर्नीचर किससे बनता है, पेड़ से ही बनता है। तो हम इसे, वैसे ये प्लास्टिक की नहीं लग रही, लकड़ी की ही लग रही, इसलिए हम लोग इस पर टिक करेंगे। बाकी ये जो कॉलगेट है, टायर है और ये सीसी है एंड ये थैला, ये हमारा इसे पेड़ों से नहीं मिलता है। चलिए ओके, चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक करते हुए जाएं। Bye bye.